जंगल में आग लग जाती है तो पिंकी चिड़िया दूसरे जंगल की जानिब चली जाती है।
तुम क्यों इतनी उदास हो और क्यों रो रही हो? बहन, मैं जिस जंगल में रहती थी वहाँ पर आग लग गई थी। अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। तुम ऐसा करो कि मेरे साथ चलो और मेरे साथ जंगल में रहना। वहाँ सब बहुत अच्छे हैं जानवर और सब एक दूसरे का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं। अब मैं बिल्कुल अकेली रह गई हूँ, मेरे साथ कोई भी नहीं है।
कोई बात नहीं चिड़िया बहन, हम सब मिलकर तुम्हारा ख्याल रखेंगे।
अच्छा चिड़िया बहन, अगर तुम इतना इसरार कर रही हो तो मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। हाँ चिड़िया बहन, तुम मेरे घोंसले पर रहना।
पिंकी चिड़िया सुहाना चिड़िया के साथ उसके जंगल चली जाती है। सुहाना चिड़िया पिंकी चिड़िया को जंगल के सारे जानवरों से मिलवाती है। जंगल के सारे जानवर बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और पिंकी चिड़िया का सब मिलकर बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं।
पिंकी चिड़िया, ये मेरा घर है और आज से ये तुम्हारा भी घर है।
पिंकी चिड़िया की बर्थडे होती है तो जंगल के सारे जानवर मिलकर इसकी बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं।
It's your birthday. Happy birthday.
Pinky चिड़िया घर का सारा काम करती थी, कभी पानी भर के लाती थी और कभी खाना पकाती थी। तुम सही कह रही हो कि बेसहारा को सहारा देना चाहिए, लेकिन ये हमारे साथ ज़्यादा नहीं रह सकती।
मैं ऐसा करती हूँ कि रिश्ते वाली आंटी को बुला लेती हूँ।
अच्छा तो यह है आपकी बहन पिंकी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, जैसे सुना था वैसे ही पाया है। इस तरह से पिंकी चिड़िया का रिश्ता हो जाता है। पिंकू चिड़े का बाजार में बहुत बड़ा कारोबार होता है। इस तरह से सुहाना चिड़िया पिंकी चिड़िया की शादी करवा देती है। पिंकी चिड़िया का घर बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है और सब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगते हैं।
पिंकी चिड़िया, तुम्हें बहुत ज़्यादा मुबारक हो, अल्लाह तुम्हारे अंडों को सलामत रखे। शुक्रिया सुहाना चिड़िया, ये तो सब कुछ तुम्हारी वजह से मुमकिन हो पाया है।
चैनल को लाइक करें और शेयर करें, और अगर आप चाहते हैं कि मज़ेदार स्टोरी सुनते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हर नई आने वाली स्टोरी आप तक पहुंच सके। एक जंगल में हरी तोती अपने तीन छोटे-छोटे बच्चों के साथ रहती थी। हाँ बच्चों, तुम लोग अब बड़े हो गए हो और तुम लोग को उड़ना आ गया है, इसीलिए मेरी नसीहत है कि ज़्यादा दूर अकेले ना जाना, ये दुनिया ख़तरे से भरी हुई है और जहाँ भी जाओ बता कर जाओ। तुम लोग समझ रहे हो ना मेरी बात चुन्नू मुन्नू? एक दिन हरी तोती की खाला उनसे मिलने आती है। बट्टू तोता उनको सलाम तक नहीं करता तो खाला नाराज़ हो जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम तोती, ये कौन है बदतमीज़ जिसने मुझे सलाम भी नहीं किया? और चुन्नू मुन्नू कहाँ हैं? बहुत दिन हो गए थे उनसे मिलके, मैंने सोचा कि चलो उनसे मिला हूँ।
अस्सलाम वालेकुम खाला जान, ये बट्टू है, इसको मैंने पाला है। और चुन्नू मुन्नू अभी ज़रा खेलने के लिए गए हैं, अभी आते हैं।
अरे मुन्नू देखो, मैं तो कितना तेज़ उड़ सकता हूँ, इतना ऊपर, और तुम यहाँ बैठकर क्या कर रहे हो? मुन्नू, लगता है कि तुम अम्मी की बातों से परेशान हो। अगर अम्मी की बातें सुनोगे तो ऐसे ही बैठे के बैठे रह जाओगे। मुझे देखो, मैं तो कितनी दूर तक उड़ता हूँ और खूब घूमता फिरता रहता हूँ। तुम अगर ऐसे ही बैठोगे तो बैठे के बैठे रह जाओगे। तुम भी उड़ो, घूमो फिरो, वरना तुम्हें उड़ना कैसे आएगा?
बट्टू, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। अब मैं भी खूब उड़ूंगा, दूर तक जाऊंगा और अपनी मर्जी से अपने दोस्तों के साथ खूब खेलूंगा। अम्मी को पता ही नहीं चलेगा।
मुन्नू तोता बट्टू तोते की बातों में आकर अपनी अम्मी से पूछे बगैर ही अपने दोस्तों से खेलने चला जाता है। एक गांव में कपड़ों का बहुत बड़ा ताजिर रहता था। आसपास के गांव के लोग उसकी दुकान में कपड़े ख़रीदने आते थे। आसपास के गांव में कोई कपड़े की दुकान ना थी, इसलिए ताजिर ख़ुद कपड़े बेचने जाता था। एक बार ताजिर कपड़े बेचने जाता है, लौटते वक्त एक पेड़ के नीचे आराम करने के लिए लेट जाता है तो उसको नींद आ जाती है। थोड़ी देर के बाद वो उठ जाता है। मुन्नू तोता अपने दोस्तों के साथ खेलने में मसरूफ़ होता है। इतने प्यारे तोतों को देखकर ताजिर बहुत खुश होता है। उसको तोते बहुत पसंद आते हैं। वो सोचता है क्यों ना एक तोता अपने साथ ले जाए तो घर के लोग तोते को देखकर बहुत खुश होंगे। ये सोचकर ताजिर मुन्नू तोते को पकड़ लेता है। ताजिर मुन्नू तोते को अपने घर ले आता है। ताजिर सोने के पिंजरे में मुन्नू तोते को बंद कर देता है। मुन्नू तोते को इसकी मनपसंद चीज़ें मिलने लगती हैं और तोता सोने के पिंजरे में रहने लगता है। ताजिर के घर वाले मुन्नू तोते से बातें करने लगते हैं और वो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तोते के साथ बातें करने सबको मज़ा आने लगता है। एक दिन ताजिर को गांव से कपड़ों का ऑर्डर आता है और वो खुद ही जाने का फैसला कर लेता है। ताजिर मुन्नू तोते से पूछता है, तोते मियाँ, मैं तुम्हारे गांव जा रहा हूँ, रास्ते में तुम्हारे दोस्तों से भी मिलूंगा। अगर तुम्हें कोई पैगाम देना है तो बताओ।
ताजिर जी, उनसे कहना कि मुन्नू तोता भूखा प्यासा नहीं है और सोने के पिंजरे में रह रहा है।
ताजिर गांव चला जाता है और उसी दरख्त के नीचे आराम करने के लिए लेट जाता है। जब भी एक तोतों का झुंड ताजिर पर टूट पड़ता है और उसे चोंचे मारने लगता है। उनमें से एक तोता बोलता है,
आप हमारा तोता पकड़ कर ले गए थे, अब किस हाल में है?
ताजिर बोलता है, तोता ना ही भूखा है और ना ही प्यासा है, बल्कि वो तो सोने के पिंजरों में ऐश व आराम से ज़िंदगी गुजार रहा है। ये सुनकर सारे तोते ज़मीन पर गिर जाते हैं। ताजिर आगे बढ़कर तोतों को हिलाता है, लेकिन तोते ऐसे पड़े होते हैं कि जैसे वो हैरानगी में गिरे हों और मर गए हों। ताजिर जब घर पहुंचता है तो तोता अपने दोस्तों के बारे में पूछता है तो ताजिर बताता है, जब मैंने उन्हें तुम्हारे बारे में बताया तो वो सब ज़मीन पर गिर गए। ये सुनकर तोता भी गिर पड़ता है। ये देखकर ताजिर बहुत हैरान हो जाता है और पिंजरे का दरवाज़ा खोलकर तोते को हिलाता है, मगर तोता नहीं हिलता तो ताजिर तोते को निकालकर बाहर रख देता है। मौका पाते ही तोता अपने पर फड़फड़ाता है और बोलता है,
ताजिर जी, मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। मुझे अपने दोस्तों का पैगाम मिल गया है और मैं अब अपनी अम्मी के पास दोबारा वापस जा रहा हूँ।
मुन्नू तोता हंसी खुशी अपने दोस्तों के पास चला जाता है।
अम्मी, मैं हमेशा अब आपकी बात मानूंगा और आपको बताए बगैर कहीं नहीं जाऊंगा। वहाँ उन लोगों ने मुझे पिंजरे में बंद कर लिया था और अब मैं कहीं भी नहीं आपको बताए बगैर जाऊंगा। मुझे बहुत बड़ा सबक मिल चुका है।